हेलो स्टूडेंट्स, फाइनली इतनी बड़ी खबर आ रही है, इतनी बड़ी खबर आ रही है, इतनी बड़ी खबर आ रही है, आप सुनकर चौंक जाएँगे। क्या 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 खबर आ रही है? क्या jee advance की डेट्स क्या हुआ, क्या हुआ? डिक्लेयर, डिक्लेयर हो गया। कम ऑन, क्या डिक्लेयर हो गया? jee advance की डेट डिक्लेयर हो गया। जी हाँ बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक सुना। आप जेईई एडवांस की वेबसाइट पर जा सकते हैं। वीडियो का जो jee advance की वेबसाइट का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ। जी हाँ बिल्कुल ठीक सुना तुमने। हाँ तुमने, तुम्हें बोल रहा हूँ भाई, सदमे में बिल्कुल नहीं हो। हाँ बिल्कुल सपने में नहीं हो। मुझे भी इतनी देर ऐसा लग रहा था क्या मैं सपना देख रहा हूँ। हाँ सपना देख रहा हूँ, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, तुम बिल्कुल सपना नहीं देख रहे हो, सच है ये। कम ऑन, क्या सच है? You are watching the videos really in this earth project. हम घड़ी की ओर देखो, ठीक है, अपने हाथ को ऐसे करो, ठीक है, सच में देख रहे हो भाई। जस्ट वेबसाइट पे साफ साफ लिखा गया है 3 जुलाई से, कम ऑन, क्या 3 जुलाई से तुम्हारे जेईई एडवांस के एग्जाम है। इसका मतलब कंफर्म है, कंफर्म है, क्या कंफर्म है? एग्जाम आपका jee main का अप्रैल में ही होगा, फर्स्ट अटेम्प्ट। कम ऑन, क्या jee main का फर्स्ट अटेम्प्ट अप्रैल में ही होगा गाइस। देन सेकेंड अटेम्प्ट आपका जून, सॉरी मई में हो सकता है, because after the JEE Main second session at least एक महीने का टाइम दिया जाता है जेईई एडवांस के लिए। आपको बिल्कुल याद रहे, हो सकता है jee main फर्स्ट फेज और सेकंड फेज में बिल्कुल भी टाइम ना दे, ओके, इसकी मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन हाँ आपको जो jee advance का जो एग्जाम है ना उसके लिए आपको बिल्कुल टाइम दिया जाएगा। इसके लिए मैं 100% श्योर हूँ, 20 से 25 दिन का गारंटेड टाइम दिया जाएगा, क्योंकि 13 से 14 दिन तो जेईई एडवांस के रजिस्ट्रेशन तक का लग जाता है, यानी कि आपका जो जून, जून जो महीना है ना वो तो ऐसे ही चला गया। तो आपके जो एग्जाम है फर्स्ट अटेम्प्ट और सेकंड अटेम्प्ट 100% कंफर्म हो चुका है, अप्रैल और मई में होगा। कम ऑन, क्या 100% कंफर्म हो चुका है, अप्रैल एंड मई में ही होगा। सो इसके लिए मैं स्ट्रेटजी वीडियो आज ही अपलोड कर रहा हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। 2 महीने की आने वाले 2 महीने की क्या स्ट्रेटजी रहनी चाहिए आपका, अप्रैल और मई में एग्जाम होने वाला है, कंफर्म हो चुका है। जेईई एडवांस की वेबसाइट पर आ चुका है फाइनली कि आपका एग्जाम कब होने वाला है। अभी एक बड़ी खबर और निकल के आ रही है कि कोविड के केसेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो हो सकता है तुम्हारे स्टेट बोर्ड के एग्जाम्स कैंसिल हो जाए, लेकिन जो एनटीए है ये तुम्हारा jee main का एग्जाम कंफर्म ही कराएगा। अगर जेईई एडवांस की जो है डेट्स डिक्लेयर्ड हो चुकी है तो कंफर्म है 100% तुम्हारे जो है jee main के एग्जाम अप्रैल और मई के अंदर होंगे ही होंगे। ओके, समझ गए तुम लोग। और इसके जो jee main के जो रजिस्ट्रेशन है वो फरवरी में अब कभी भी स्टार्ट हो सकते हैं। ओके, मार्च तक का आई थिंक वेट नहीं किया जाएगा, फरवरी में ही स्टार्ट हो जाएँगे। हो सकता है आने वाले कल या फिर 28 तारीख तक कभी भी स्टार्ट हो सकते हैं। <clears throat> देखो जनरल फॉर्मूले से समझाता हूँ तुमको मैं।
वहाँ पे जो दिया गया तीन जुलाई से तुम्हारे जो एग्जाम है जे ई ई एडवांस के, ओके, सो उसका एडमिट कार्ड आएगा jee main का, jee advance का सभी को पता होगा। jee advance के लिए हमें रजिस्ट्रेशन भी करने होते तो एटलीस्ट तेरह चौदह दिन का टाइम मिलेगा तुम्हें। ओके, तेरह आई थिंक पिछले बार भी ग्यारह बारह दिन का टाइम दिया गया था, तो तेरह दिन का तुम्हें टाइम दिया जाएगा, तेरह का था तो एटलीस्ट तेरह से पंद्रह दिन का टाइम तो तुम्हें रजिस्ट्रेशन के लिए दिया जाएगा। देन जो है पंद्रह से बीस दिन तुम प्रिपरेशन करोगे jee advance की। ओके, ये मैं सेकंड फेज के बाद की बात बता रहा हूँ, यानी कि तुम्हारे जून में कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। तो कितने मौके बचे हमारे पास, एक अप्रैल बचा एक मई बचा, तो दो ही ऑप्शन है, अप्रैल और मई के अंदर ही होने वाला है हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ, और कोई ऑप्शन नहीं है। अगर जे ई ई एडवांस ने डिक्लेयर कर दिया है तो जो jee main का जो सेकेंड फेज है ना उसका रिजल्ट एटलीस्ट जून से पहले तुम मान सकते हो। ओके, सो मई या फिर जून के फर्स्ट वीक में jee advance के सेकंड फेज का रिजल्ट आ जाना ही चाहिए, किसी भी हाल में आ जाना चाहिए। वैसे जो सारा प्रोसेस है वो तीस मई तक कंप्लीट होना चाहिए, इकतीस मई तक आई थिंक जो jee main का है, क्योंकि जो है जून जून का तो जो है आपको प्रिपरेशन करनी है, रजिस्ट्रेशन करना है jee advance का। तीन जुलाई को आपका जो jee advance का एग्जाम होने वाला है, तो कन्फर्म है जो है मई में होगा सेकेंड फेज, फर्स्ट फेज अप्रैल में होगा, गारंटेड। ओके ठीक है students, okay thank you, thank you so much. और बड़ी खबर निकल के आई है, लाखों सब्रों से इंतजार था इस खबर का बहुत ही दिनों से, लेकिन हाँ फाइनली खबर आ ही चुकी है। jee main की अपडेट कभी भी आ सकती है, आई थिंक फरवरी में ही स्टार्ट हो जाना चाहिए। वैसे रजिस्ट्रेशन हो सकता है मई में हो जाए, लेकिन अब एग्जाम तुम्हारा अब मान सकते हो अप्रैल में कंफर्म हो सकता है। ओके, समझ गए तुम लोग, क्योंकि अगर जुलाई में अगर jee advance का एग्जाम है ना तो जे ई ई एडवांस का भी वही प्रोसेस होता है जो तुम लोग jee main का कर रहे हो। ओके, एक महीने का टाइम उसमें भी लगेगा, यानी कि तुम्हारे दोनों फेज अप्रैल और मई में ही होंगे, कंफर्म है हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। Thank you so much.